ਹੈ।
आज किसान दिवस है और सभी जत्थेबंदियों के माध्यम से एक वक्त का खाना छोड़ने की बात हुई थी, तो हम सब लोगों ने संगरूर में एक पूरे दिन की भूख हड़ताल रखने का फैसला किया और हम सब लोग जो पहले दिन से सभी लोग किसान के संघर्ष में उसके साथ हैं, उसके सपोर्ट के अंदर आज हम भूख हड़ताल पर बैठे हैं। आप सब जानते हैं कि किस प्रकार से मोदी जी ने ये तीन काले कानून हमारे देश के अंदर बनाए, जो प्रावधान पार्लियामेंट का नहीं था, जो उनके एम्बिट में नहीं था, जो एग्रीकल्चर सब्जेक्ट है वो स्टेट सब्जेक्ट है, उसके अंदर इन्फ्रिंज करने की बात मोदी जी ने की। ये बहुत दुखदायक बात है। आज सारा पंजाब इकट्ठा होकर किसान के साथ खड़ा है, क्योंकि हम सब लोगों का एक नौ मास का रिश्ता है, चाहे किसान हो, चाहे व्यापारी हो, चाहे आड़तिया हो, चाहे लेबर हो, चाहे मजदूर हो, हम सब लोग और या ट्रांसपोर्टर हो, हम सब लोग मिलकर एक परिवार के रूप में काम करते हैं। और क्योंकि प्रोक्योरमेंट का काम कोई अकेला आदमी नहीं कर सकता, जब तक किसान के खेत में मजदूर काम नहीं करेगा तो फसल अच्छी नहीं होगी, और जब तक वो फसल मंडी में आके अच्छे तरीके से संभाली नहीं जाएगी तो उसको कोई खरीदेगा नहीं, और जब वो खरीदी खरीद कर वो ट्रक में जाकर किसी वेयर हाउस में या कहीं स्टोर पर नहीं जाएगी तब तक उस फसल का अंतिम काम नहीं होगा। तो इसलिए हम सब लोग मिलकर ये कार्य करते हैं पारिवारिक रूप पर। आज इन्होंने सभी की आर्थिकता को तोड़ने का कार्य किया है, एमएसपी को ख़त्म करने की बात की है, और आज ये तीनों काले कानूनों को वापस लेने की हमारी अपील है, हमारी मांग है। जिन्हें पंजाब की विधानसभा के अंदर पहले दिन ये तीनों काले कानूनों को रद्द करने का प्रस्ताव लेकर आए, उसकी मंजूरी हुई और एक नया कानून हमारे पंजाब में पेश किया कि कोई भी बाहर का बड़ा उद्योगपति आकर अगर एमएसपी से कम खरीद करने की कोशिश करेगा, उसके ऊपर तीन साल की कैद का पर्चा दर्ज किया जाएगा, जिसकी मंजूरी गवर्नर साहब ने अभी तक नहीं दी है। तो मैं कहना चाहता हूं, अगर हम आड़तीय लोग अगर शरीफ हैं तो हमारी शराफत कोई कमज़ोरी के एंगल से ना देखी जाए। इन्होंने बड़े इनकम टैक्स के रेड कराए, सात परिवारों के ऊपर 200 200 लोग हर जगह पर सीआरपीएफ का गया इनकम टैक्स के अधिकारियों के साथ, उन्होंने जाकर रेड किया, उनके हौसले को तोड़ने की बात की। और मैं ज़ोर से कहना चाहता हूं, हम सब लोग पंजाब के लोग आड़तीय के इस संघर्ष में साथ हैं और मरते दम तक साथ रहेंगे जब तक मोदी जी इन तीन काले कानूनों को वापस नहीं लेंगे।